विकास का अभाव था, ना पानी था। मां गंगा यहां बहती है, वरुणा नदी यहां बहती है, अस्सी नदी का अस्तित्व समाप्त कर दिया गया। काशी के घाटों की दुर्गति आप देखते हैं क्या थी। यहां के अंदर अगर हम देखते हैं किस प्रकार की अराजकता और अव्यवस्था फैली हुई थी, कैसे काशी की गलियों में झूलते हुए तार चढ़ाते थे, दुर्घटना को आमंत्रित करते थे। काशी के अंदर दुर्व्यवस्था का आलम हो गया था। और बहनों और भाइयों, दस वर्ष में जैसे भारत की तकदीर और तस्वीर को मोदी जी ने बदला, आज भारत का दुनिया के अंदर सम्मान बढ़ा है, सीमाएं सुरक्षित हुई हैं। आज भारत न केवल सुरक्षित हुआ है बल्कि आतंकवाद और नक्सलवाद की समस्या का समाधान भी किया है। आज का भारत, बहनों और भाइयों, कांग्रेस के समय में आतंकी घटनाएं घटित होती थी और जब हम संसद में इस मुद्दे को उठाते थे तो कांग्रेस की तत्कालीन सरकार कहती थी कि आतंकवादी सीमा पार के हैं। और आज तो पटाखा भी फट जाए तो पाकिस्तान पहले सफाई देता है, कहता साहब हमारा हाथ नहीं है। बहनों और भाइयों, ये भारत की ताकत है। मोदी जी के नेतृत्व में भारत पावरफुल हुआ है, एक वर्ल्ड पावर बना है। एक तरफ भारत की शक्ति और दूसरी तरफ विकास। Highway four lane, six lane, eight lane, twelve lane, rail की नई नई सेवा। आज आप देखते होंगे एयरपोर्ट की तर्ज पर बन रहे रेलवे स्टेशन, वंदे भारत, अमृत भारत और नौवा नवा भारत जैसी वर्ल्ड क्लास ट्रेन की सुविधा, मेट्रो। और काशी के अंदर तो मोदी जी ने देश के सबसे बड़े सबसे बड़े यहां पे रोप वे के निर्माण के कार्य का शुभारंभ किया है। और इस वर्ष के अंदर जब वह बनेगा, कैंट स्टेशन से बाबा विश्वनाथ धाम तक पहुंचने में कुछ ही मिनट लगेंगे। एक लाख श्रद्धालु प्रतिदिन उस रोपवे के माध्यम से काशी की यात्रा कर सकता है। बहन और भाइयों, एक नए भारत की तस्वीर है। आज हमारी Kashi highway, world class highway के साथ जुड़ी है, रेलवे के साथ जुड़ी है।
इंटरनेशनल एयरपोर्ट जुड़ा से जुड़ा है, तो अब यहां का वाटरवे भी वाराणसी से हल्दिया के बीच में कार्य कर रहा है। आज से दस वर्ष पहले ये सपना था, आज ये हकीकत है। बहनों और भाइयों, आज आप देख रहे होंगे काशी के घाटों को। मोदी जी प्रधानमंत्री बने थे, उन्हें स्वयं फावड़ा लेकर के घाटों की सुंदरता के लिए।